हिलो दोस्तों मैं स्वरम बलिक आप सभी का टोपिक स्टेड में स्वागत करता हूँ दोस्तों रेलवे गुरूप डी के लिए जो मैंने मैट का क्रेस कोर्स बनाया है उसका ये पार्ट 6 है इससे पहले मैं 5 पार्ट अपलोड कर चुका हूँ आप सभी वीडियो को देख सकते हैं लिंक नीचे डिस्केप्शन बोक्स में भी गिविन है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को प्लीज वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा अगर समझ में आए तो लाइक सेर जरू करेगा पहला कोशन है किसी वस्तू को 1920 में बेचने पर अरजित लाब का परतिसत उसी वस्तू को 1280 में बेचने पर हुई हानी के परतिसत के बराबर है वस्तू को कितने मुल्य में बेचा जाए कि 25% का लाब प्राप्त हो सके अगर यहाँ पे आपको क्रेम उले CP पता होगा तो आप यह निकाल सकते हैं तो सबसे पहले हमें CP ही निकालना पड़ेगा तो CP तो नहीं दे रखा है यानि कि क्रेम उले आपको नहीं दे रखा तो उसको हम X मान लेते हैं ठीक है तो किस तरीके से करना equation को देख लेते हैं वज्टू का क्रेम उले यानि कि जो उसकी खरीद है जितने में आपने उसको खरीद है उसको हमने X मान लिया CP उसकी cost price इतनी होगी तो profit कब होता है 920 रुपे में बेचने पर उसे profit होआ है तो अगर मैं 920 रुपे में से जो cost है जो उसकी CP है उसको minus कर दूँ तो profit पता चल जाएगा तो मैंने उसको उसमें से minus कर दिया और loss कब होता है जब CP बड़ा होता है और जितने में हमने sale क्या है 1280 से बड़ा होगा CP तभी तो loss होगा यानि कि जो आपका क्रेम उल्ले होगा वो विक्रेम मुल्ले से बड़ा होगा ठीक है तो यहाँ पर x में से हम minus करेंगे 1280 को तो अब पूछे जो profit percentage है आपका वो loss percentage के equal है यानि कि 920 रुपे में बेचने पर जो profit आपको होगा जो profit percentage आपको होगी वो उतना ही loss percentage होगा 1280 रुपे में बेचने पर ठीक है भई तो हमने इनको दोनों को equal रख लिया और divide कर दिया x से x यानि की cp से profit percentage निकालने के लिए into 100 और यहाँ पर भी हमने x से divide कर दिया loss percentage निकालने के लिए into 100 ठीक है भई तो अब इसको solve कर लेते है दिखे x से तो x कट जाएगा और 100 से 100 कट जाएगा तो बचा कितना क्योंकि यह equal में लिखा है ठीक है तो 920 minus x इस तरफ बच गया और x minus 1280 एक तरफ बच जाएगा ठीक है तो यहाँ से आपके x की value आजएगी अगर मैं इसको इधर लेके हूँ धर जाएगा थो 2x हो जाएगा minus minus के plus हो जाएगे और यह 920 जो है यह इधर जाके आपका यह भी plus का हो जाएगा क्योंकि मैंस को हो जाएगा यह पू reinus का जाएगा है इधर जाएगा तो यह भी minus का तो दोनो plus हो जाएगे थीक है तो x की value कितनी आजेएगे आपकी 1600 रुपे ठीक है तो 32 को डिवाइड करेंगे 2 से तो X की वैल्य आपकी 1600 आ गई अब पूछा क्या गया है कि अभी जो इस वस्तु को कितने में बेचा जाए कि 25% प्रोफिट हो बैए एक बर मैं आपको कोशन पे लेके चलता हूँ कभी आप थोड़ा कन्फ सो ला सल रुपए यानि कि इतनी उसकी लागत है इतने में इस इनकी चीज़ को खरीदा था अब इसको बेचना है हमें 25% के प्रोफिट में प्रोफिट के लिए हमें क्या करते हैं 100 पल्स जितना प्रोफिट होता है उतना इसमें आड कर देते हैं यानिकि 125 परसेंट की वैल 2000 में बेचते हैं तो आपको 25% का profit हो जाएगा तो आसा करता हूँ कि आपको ये question समझ में आया होगा एक बर और देख लिए जगा अगर समझ में नहीं आया और समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है next question पे चलते हैं next आपका question number 2 है इसको आप खुद भी कर सकते हैं बहुत ही आसान सा question है और ये पहले कहीं बार आ चुका है RRB के exam में अलग-अलग exam में तो देख लेते हैं इसको भी समिकरन दे रखा है x plus 3y बराबर 15 और एवं 5x minus 2y बराबर 7 के लिए x एवं y का मान करमान्स होगा यानि कि आपको x और y की value बतानी है तो कैसे निकालते हैं आप सभी को पता है दो equation आपको दे रखे है equation 1 और equation 2 इन दोनों का आपको क्या करना है मतलब कि इनको एक side equal कर लीजे तो आपकी यहाँ पे या तो y को equal कर लीजे या फिर x को equal कर लीजे तो मैं आपको x को equal कर लेता हूँ ठीक है तो x equal कैसे होगा उपर अगर मैं सभी में 5 5 की multiply कर दू तो x वाली side equal हो जाएगी यह कट जाएगी न तो यहाँ पे मैं 5 की multiply कर लेता है तो कितना हो जाएगा x में multiply करेंगे 5 x और इधर minus sorry यह तो आपकी equation है ना 2 वाली यह तो मैंने वैसे लिख ली और यहाँ पे देखे 5 की multiply करेंगे तो 5 x और यहाँ पे 3 में करेंगे 5 की तो 15 y और यहाँ पे करेंगे तो कितना हो जाएगा 5 की तो 75 हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे इसको आप solve कर सकते है y की value निकल जाएगी तो फिर आप किसी की भी निकाल सकते है 5 से 5 कट जाएगा यह side और इनके sign हम change कर लेंगे ठीक है जो plus है उसको minus कर लेंगे और जो minus है उसको plus कर लेंगे तो दोनों side में minus हो जाएगा तो sign change कर लेंगे तो आपका क्या होगा देखे यह minus का है और यह भी minus का हो जाएगा तो कितना हो जाएगा दोनों minus के 17y ठीक है और इधर क्या हो जाएगा यह बचेगा 7 मेंसे यह minus के 75 minus करेंगे तो कितना बचेगा minus के 68 यह बचेगा तो y की value यहापे क्या आजाएगी 68 को divide करेंगे 17 से तो y की value आपकी 4 आजाएगी तो value of y आपकी मिल गई है आपको कितनी 4 तो यहापे x की value निकाल सकते हैं बड़ी आसानी से कैसे निकालेंगे भई x पलस y किसी भी एक equation में रख दीजे पहले वाली में रख देते हैं x पलस y इक्वल टू जो 15 वाली है तो इसमें आपको x की value निकालनी है और y के आपकी कितनी सी हैं आपे y की देखे इस वाली equation की मैं बात कर रहा हूँ यह वाली x पलस 3y और 15 वाली में ठीक है तो y की value आपको 4 मिल गई है तो 4 की multiply कर देंगे 3 में तो 4 ती है 12 तो यहाँ पे होगा x पलस 12 इक्वल टू 15 तो यहाँ पे आपकी x की value निकल के आ जाएगी इसमें से यह दर जा कि मैनस हो जाएगा 15 में से 12 तो x की value आपकी 3 आगी तो यहाँ पे x की भी और y की दोनों value मिल गए x की 3 है तो y की 4 हो जाएगी तो आसा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा इस type की question आप easily कर लेंगे ठीक है पहले भी आपने 10th में भी कियोंगे तो आसा करता हूँ कि समझ में आ रहा होगा next question पे चलते हैं next आपका question है एक आयत का परिमाप परिदियानी की 60 मिटर है यदि इसकी लंबाई इसकी चोड़ाई की दो गुनी हो तो इसका छेतरपल होगा यहाँ पे दियान दीजेगा यदि इसकी लंबाई इसकी चोड़ाई की दो गुनी हो तो इसका छेतरपल गयाद करना है तो बहुत ही आसान सा question है ये भी देखे माना हमने आयत की जो चड़ाई है वो L है ठीक है तो आयत की लंबाई कितनी हो जाएगी 2L हो जाएगी क्योंकि इसकी दो गुनी है ठीक है तो ये 2L हो जाएगी और यहाँ पर क्या दे रखा है परिमाप आपका कितना दे रखा है परिदी आपकी साथ दे रखी तो ये कैसे हो जाएगा 2L प्लस 2L आपका बराबर किसके हो जाएगा 60 के तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा 6L बराबर 60 हो जाएगा 2 की L में करेंगे तो 2L और इसमें करेंगे तो 4L तो दोनों को पलस करें कि तो 6L बराबर 60 तो L की value आपको यहाँ पे मिल जाएगी 10 ठीक है भई इतना तो आपकी समझ में आई गया होगा अब क्या निकालना है आपको आयत का 6 तरफल निकालना है तो चोड़ाई आपको पता चल गई कितनी है L का मतलब है कि चोड़ाई आपकी 10 है और लंबाई कितनी हो जाएगी यह 2L थी तो यह आपकी 20 हो जाएगी ठीक है 10 की 2 में कर लेंगे multiply तो चोड़ाई और लंबाई आपको मिल गई तो आयत का 6 तरफल आप निकाली सकते हैं कि multiply 20 में कर देंगे लंबाई तो चोड़ाई तो कितना हो जागा 200 मेटर इस दी राइट आंसर ठीक है भई आसा करता हूँ कि आपको समझ में आ रहे होंगे सारे कोशन तो चलिए next कोशन पे चलते हैं next आपका कोशन है और इस कोशन को मैं बहुत ही असान तरीके से कराने वाला हूँ एक आयत की लंबाई में 10% वरद्धी तथा चोड़ाई में 10% की कमी कर देने से आयत के 6 पल में कितनी वरद्धी अथवा कमी होगी या आपको बताना है कि वरद्धी होगी कमी होगी ये ग्रूप D में भी दो बार कोशन आ चुका है और इस तरीके कोशन आते रहते हैं रेलवे के एकजाम में तो कैसे करना है एक बार आप खुद भी ट्राइ कर सकते हैं एक आयत की लंबाई 10% से वरद्धी हुई है ठीक है और चोड़ाई में 10% की कमी हुई है तो कमी कर देने से आयत के चेटरपल में कमी होगी या वरद्धी होगी यह आपको बताना है तो यहाँ पर हमें एक ही फोर्मुला याद रहना चाहिए जिससे हम कर दें कि दो परसंटेज को एक परसंटेज बनाते हैं effective percentage वाला formula समझगे ना आप कौन सा x plus y x into y upon 100 ये सभी को याद हो चुका होगा क्योंकि इसका बहुत यूज होता है कहीं कोशनों में यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखेगा अगर वरद्धी हुई है तो plus लीजेगा और decrease हुआ है कमी हुई है तो इसको minus कर दीजेगा ठीक है द करना है तो x plus y जो है यहाँ पे लिखेंगे वरद्धी हुई है तो plus का दस हो जाएगा ठीक है और minus कर देंगे हम क्योंकि कमी हुई है तो y को हम लिख देंगे minus 10 फिर यहाँ पे plus 10 वरद्धी हुई है माइनस 10 आपका हो जाएगा ये कमी होई है अपोन में 100 तो 10 में से 10 जाक अगर प्लस के आती तो आपकी वरद्धी होती ठीक है तो कितना हो जाएगा B is the right answer यानि की 1% की कमी हुई है छेत पल में आसा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा अगर इस तरीके कोशन आता है तो आप इसली कर लेंगे नेक्स्ट कोशन पे चलते हैं देखे अब एक कोशन है यह चकरवरती ब्याज का इसकी बहुत ही अच्छी ट्रिक में आपको बताने वाला हूँ चकरवरती ब्याज की दर से कोई धनरासी 5 वर्सों में 2 गुनी हो जाती है यही धनरासी कितने वर्स में 8 गुनी हो जाएगी यह आपको बताना है रेल्वे ग्रूप डी में दो बार यह कोशन पूछा जा चुका है तो कैसे करना है अब इसको देख लेते हैं एक बर और पर लेते हैं कोशन को यहाँ पर बोलेगा चकरवरती ब्याज इस चीज का ध्यान लेखेगा CIE वाले चैप्टर है यह ठीक है कंपा पांच वर्सों में फिर दो गुनी हो जाएगी तो दो का दो गुना कितना होगा चार हो जाएगा ठीक है फिर नेक्स्ट पांच वर्सों में आपका फिर दो गुनी हो जाएगी तो आट हो जाएगा तो आप आप समझ गये होंगे कि यह दो गुनी दो गुनी होते होते दो क हो जाएकीगी चार और 4 का हो जाएगी 8 तो आपका यह कितना हो जाएगा 8 गुदी कितने वर्ससें हो जाएगी वहीं 502 द्यूंश में और 15 बढ़ेटे आप 02 15 वर्सों में यह आपकी हो जाएगी 12 ठीक है यहनि कि इसका दूग ना करते जाना था तो पूछे जाता कि 12 गुना कितने वर्सों में होगी तो यह भी आपका हो जाता इतने वर्सों में आनि ठीक है 15 वर्सों अगर यहाँ पे यह 5 वर्सों में तीन गुना होती ठीक है न तो आसा करता हूँ आपको ए ट्रीक अच्छी लगी होगी तो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करेगा और बतेगा मुझे कमेंट बोक्स में नेक्ट कोशन पर चलते हैं यहाँ पर आपका एक कोशन है कि यदि x के 16% का मान 48% sorry 48 के 12% के बराबर है तो x का मान है यानि कि x का मान आपको बताना है देखे इस तरीके कही कोशन आपके एक्जाम में आते हैं यहाँ पर सीधा सीधा सा कॉंसेप्ट है कि यहाँ पर बोल गए अगर x का 16% निकाला जाए ठीक है जो भी होगा जैसे इन्होंने बोला है विल्कुल वैसे रख दीजिए x का 16% कैसे निकालेंगे 16 अपॉन में 100 करेंगे और इसको इक्वाल करके लिख लेंगे 48 का 12% अपॉन में 100 कर देंगे तो यहाँ पर हम क्या करेंगे यह दो यह 100 से 100 कर जाएगा आपका फिर यहां पर 16 से भी कर जाएगा क्यूंकि एकवल रखा है न तो एक दूसरे की साइड में काट सकते हैं क्यूंकि जब एकवल रखा होता है तो आपका क्या होता है डिवाइड में होता है तो 16 से कर जाएगा कितनी बार 3 टाइम तो यहां पर क्या बचा आपका क्यवल एक्स और इस साइड में क्या बचा 3 और 12 तो 3 और 12 की मल्टिप्लाई कर दीजे तो एक्स की वैल आपकी 36 आ जाएगी तो आसा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा यानि कि 36 का 16 परसेंट क टूट कर एक भवन पर 45 डिगरी के साथ लग गया है यदि पेड की जड़ भवन से 200 मिटर दूर है तो भवन की उचाई क्या है तो मैं सबसे पहले आपको एक थोड़ा सा इमेज बना के समझाता हूं एक पेड गिर के टूट के गिर गया और यह भवन है मान लिजे ठीक है यह भवन है यह घर एक और इस पेड टूटके गिर गा और वो 45 डिगरी का कौन बना रहा है और जो इसकी जड़ है यह पेड ऐसे खड़ाता और ऐसे गिर जाएगा तो इसकी जड़ होगी है यह जड़ और इसके घर से कितनी दूरी पर है यह 200 मिटर की दूरी पर है ठीक है इतनी चीज़ आपको clear हो गई, बोला क्या है यहां पर क्या मिल गया, यह base मिल गया है ठीक है, यह आपको निकालना है यानि की, पूचा क्या गया है, height यह आपको निकालना है, height भूचिये, ठीक है, तो यहां पर हम लगा सकते है, 10 ठीटा तो कि perpendicular upon base यह base आपको पता है यह आपको निकालना है तो 10 theta आप यहाँ पे P upon B कर सकते हैं तो 10 theta यहाँ पे 45 degree हो जाएगा theta की value और H upon 200 आपको यह दे रखा है तो 10 45 degree की value क्या होती है 1 होती है सभी को पता होगा अगर देखी आपको यह values नहीं पता है तो इन values को जुरूर याद कर लीजे कहीं question होते हैं कि ऐसे ही direct पूछ ले जाते हैं इनकी value से related है ठीक है तो यहाँ पे क्या जाएगी value 1 आजेगी और यह किसके equal हो जाएगा H upon 200 ठीक है तो यहाँ पे cross multiply कर लीजे सीधा सीधा सा बस आप इस तरीके से तो कितना हो जाएगा H बराबर 200 मिटर यानि कि जो यह उंचाई हो जाएगी यह वाली यह height जो जाएगी यह कितनी हो जाएगी house की यह आपकी 200 मिटर हो जाएगी तो आसा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा question इस तरीके का question कहीं बार आपके exam में पूछा जाता है ठीक है बई चलिए फिर next question पे चलते है देखें एक ही यह question है बहुत ही अच्छा है और यह group D में पहले भी आया है एक train 7 second में एक pole को पार करती है और यह 378 मिटर लं train की लंबाई निकालनी पड़ेगी ठीक है क्योंकि train 7 second में तो एक pole को पार कर रही है और एक इस तरी train को आपको जो जिसकी लंबाई 378 मिटर उसको पार कर रही है 25 second में तो यहाँ पे train की गती पूछी है तो सबसे पहले हम निकाल लेंगे train की length train की length क्या है उसको निकालने क क्या करेंगे x मालने चे हम length x है ठीक है अब यहाँ पे हम क्या करेंगे भई जो train की length रही होगी वो तो सेम ही रहेंगी ना दोनों side में तो हम क्या करेंगे x को अगर मैं 7 से divide कर दू तो speed आजेगी हमारी निकल के ठीक है क्योंकि यह x जो है यह तो length है train की और जो यह है इसका यह time है एक pole को पार करने का जब एक train pole को पार करती है खड़े खंबे को पार करती है तो वो 7 seconds लेती है तो यहाँ पे x जो train है जिसकी लंबाई x है उसको अगर मैं 7 से divide कर दू तो इसकी speed निकल के आजेगी तो speed तो उसकी चाहे वो किसी खड़ी वी train को पार करके जाए या कि उसको पार करके जारी है दूसरी train और जो खड़ी वी train है उसकी लंबाई कितने है 378 मेटर तो आपको क्या करना है जब इस train को पार करके जाएगी तो दोनों की लंबाई लेते हैं इस चीज़ का भी आपको पता होगा तो x plus 378 upon 25 अगर मैं इसे 25 से divide कर दू तो यहाँ पर speed आजेगी निकल के train की तो हम क्या करेंगे इस तरीके से इसकी सबसे पहले लंबाई निकाल लेंगे ठीक है अब यहाँ पर कर लिजेंगी क्रोस multiply बस आपका अंसर आ जाएगा 25 की x में करेंगे तो 25 x और इधर करेंगे तो 7 x और 378 into 7 ठीक है भाई आप इस चीज़ को समझे मैंने इसको equal क्यों लिखा बहुत ही simple है क्योंकि दोनक साइड में speed तो उसकी change नहीं होगी ना चाहे वो किसी खंबे को पार करके जाए चाहे किसी train को पार करके जाए ठीक है चलिए तो यहाँ पर हम क्या करेंगे अब इस तरीके से x वाली values को एक साइड में लेंगे तो इस करेंगे 18 से तो 18 से 378 चला जाएगा 21 टाइम और 21 की multiply 7 में करेंगे तो x की value आपकी 147 आजाएगी और यह आजाएगी length of train train की लंबाई ठीक है अब train की चाल आप easy ले निकाल सकते हैं किसी भी तरीके से तो train की चाल क्या दे रखिए भई वो sorry time क्या दे रखता 7 साथ साइकिन एक खंबे को पार कर रही थी तो train कितने लंबी है जब एक खंबे को train पार करती तो हम कैसे निकालते हैं समय कैसे निकालते हैं आप से देखिए जब भी हम किसी एक train किसी खंबे को पार करके जाती है तो हम समय निकालते हैं कि कितने समय में पार करेगी train की लंबाई और उसक 21 meter per second यानि कि train की जो चाल थी 21 meter per second थी अगर ये घंटे में आपको option दे रखा होगा तो क्या करना है 21 into 18 upon 5 करना है तो ये कितना जगा 75.6 km पर आर तो आशा करता हूँ कि आपको ये question समझ में आया होगा ठीक है इसी तरीके से आप equal करके एक दूसरे को equal रख करके क्योंकि चाहे वो train किसी भी खंबे को पार करके जाए या किसी train को पार करके जाए train की जो चाल है वो तो same रहेगी न जब किसी मान लीजिए एक जंगा तो खड़ी या train और एक जंगा खड़ा है खंबा तो यह पार करके जा रही है, तो train की यह थोड़े ही कि खंबे के जाती आगे थोड़ी तेज हो जाएगी या बंदी हो जाएगी train, वो एक speed से जाएगी, constant speed से जाएगी, ठीक है, तो इसलिए हमने दोनों को एकवल करके लिख लिया, और यहां से हमें x की value मिल गई, ठीक है, छ 132 मिटर लंबे एक bridge को पार करने में कितना समय लगेगा, तो यहां पर आपको क्या करना है भई, बहुत ही simple है, दोनों की length को plus करेंगे, train की लंबाई plus bridge की लंबाई और train की चाल से भाग कर देंगे, तो train की लंबाई 110 मिटर है, bridge की लंबाई कितनी है, 132 मिटर है, दोनों को plus करिए और divide कर दीजे, यहां पर हाँ, इस चीज का ध्यान रखेगा, मैंने आपको पहले भी बदा है, यह 32 km पर 30, sorry, 32 km पर 30 गंटा दे रखा है, और जो आपकी लंबाई दे रखे train की, वो दे रखी है, meter में, तो इसको भी आपको meter पर second में बदलना पड़ेगा, तो 32 km को meter पर second में बदलेंगे, 72 km पर 30 गंटा को meter पर second में, तो क्या करेंगे, पांच बटे अठर से multiply करेंगे, तो अठर से बातर जाएगा, चार बार, और चार की पांच में करेंगे, तो 20 हो जाएगा, 20 meter पर second, ठीक है, 20 meter पर second, दोनों की length को plus करेंगे, 242, 242 को 20 से divide करिए, तो कित second में, ठीक है बई, तो चलिए मिलते हैं, next वीडियो में, तब तक के लिए, take care, वीडियो को देखने बहुत बहुत धिनेवाद, आपका दिन सुबह, और हाँ, अगर आपने को PDF लेनी है, और अपने अभी तक Telegram जोइन नहीं किया है, तो Telegram को जरूर जोइन कर लीजेगा, Thank you so much, वीडियो को देखने लिए बोध बोधनेवाद, आपका दिन सुबह,